है है गाइस कैसे आप सब तो गाइस आज के वीडियो में में रिव्यू करने वाला हूं रेड्मी नोट 4 के लिए सायूमी यू का जो स्टेबल अपडेट है उसका तो वीडियो को स्टार्ट करने से बिले दोस्तों अगर अपने मेरी चैनल अभी तेक सिस्क्राइब नहीं किय और एंड्रोइड वर्जन है एंड्रोइड पाइप उसके बाद आंट में मेने का सिक्यूरिटी पेचे और करनल को मैंने यहां पर कार्बन वर्ष का यूज किया है अगर आप चाहे तो उसको बाद में चेंज कर सकते हैं अपना मुताबिक कोई साब पाइप का करनल है उसक सबसे की कभीबा अच एक जो thấy वह लेक करेंगा या फिर फोस्ट फोजाए मूर्मल होता एंग suscriya बात कर लेते इस के बार में यहां पर वोल्टी की तो वोल्टी हो बिल्कुली वर्ट कर रहा है या सिसमें आपको कोई भी दिक्चत नहीं आएग आगर दूतों आप बात कर है वीडियो को लिंग की तो यहाँ पर दोस्तों आपको पता ही है कोई भी पाइट पॉर्ट में वीडियो को लिंग का कोई भी ऑप्शन देखने को नहीं मिल रहा है तो यहाँ पर भी आपको नहीं मिलेगा उसके बाद अगर हम बात करते हैं केमेरा की तो दोस्तों केमेरा है fully stable है, यहां से आप video recording भी कर सकते हैं, और photographic भी कर सकते हैं अगर दोस्तों हम बात करते हैं यहां पर portrait mode की, तो portrait mode को use करने के लिए आपको gcam को use करना पड़ेगा, यानि google camera को install करना पड़ेगा तो यहां पर दोस्तों camera है, वो fully कर रहा है अब दोस्तों बात करते ही यहांपर क्विक सेटिंग की तो क्विक सेटिंग में भी दोविक कुछ कर रहा है अगर हम बात करते ही यहांपर Bluetooth quünü एस डि यापenee कर सकते हैं और यहांपर Reading mode वगएर Come छल रहा है कोई भी comment section में बता दीजीगा अभी दोस्तों हम बात कर लेते हैं यहाँ पर display setting में जो contrast का color का problem था वह भी मिने fix कर दिया है तो यहाँ से आप जो भी color आपको पसंद है उसको select कर सकते हैं यहाँ पर आप देखे सकते हैं जो भी color आप पसंद करेंगे और यहाँ पर apply हो जाएगा कोई भी यहाँ पर error नहीं दिखेगा तो यह भी दोस्तों fully stable है अभी दोस्तों हम बात कर लेते हैं यहाँ पर lock screen की तो यहाँ पर fingerprint और face data दोनों का option आ रहा है और यह दोस्तों fully stable है यानि कि ऐसा नहीं है कि आप अगर face data scan करेंगे तो आपका mobile हो forced off हो जाएगा setting वगरा कुछ भी forced off नहीं होगा यह successfully apply हो जाएगा और यहाँ पर आपको setting में full screen display का भी option मिल जाता है full screen gesture का तो इसको भी आप use कर सकते हैं बाकि दोस्तों सब कुछ work कर रहा है यानि कि GPS वगरा भी work कर रहा है अगर कुछ भी आपको problem दिख जाती है तो आप मुझे comment section में बता दीजीगा अभी दोस्तों बात कर लेते themes की तो यहाँ पर दोस्तों theme में कोई सा भी wallpaper है उसको आप home screen या फिर लोग screen भी apply कर सकते कोई भी यहाँ पर दिक्कत नहीं आएगी और अगर हम बात करते third party theme की तो directly आप यहाँ पर mtz file को import करके कोई से भी theme में उसको apply कर सकते हैं तो बस दोस्तों इस port में आपको यह सब जो है working मिल जाता है और जो मैंने box बताए वो सब box मिल जाता है और दोस्तों यह pre-rooted आता है तो आपको root करने के भी जरूत नहीं पड़ेगी directly आपको ROM को install करना है तो आपके mobile root हो जाएगा तो दोस्तों आपको अगर यह ROM अच्छी लगी है और download करना चाते है तो इसके links पगेर आपको description में मिल जाएगी तो वहाँ जाके आप इसको download कर सकते हैं अगर आपको इस video के दोरान मेरी कोई भी बात समद नहीं आ रही या फिर कोई भी आपके सवाल है तो आप directly comment section या फिर मुझे telegram group पे coin contact करके पूछ सकते हैं तो बस दोस्तो आज का वीडियो यहीं तक था अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगाया तो इसको लाइक कर दीजिएगा comment कीजिएगा सेर कीजिएगा साथ इसाथ दोस्तो अगर आप मेरी चैनल पर पहली बार आ रहे तो चैनल को प्लीज सब्सक्राब भी कर लेना झाल